दूसेटी इंडिया रितीश कुमार नौवी बार वियार के मुख्यमंत्री के तौर पर शपल दे चुके हैं और आज ऐसे में सुबे साड़े ग्यारा बजे नई सरकार यानि नई क्यावनेट की पहली बैठक होनी है हाला कि विभागू का बटवारा अभी नहीं किया जाएगा टिसीम विजे कुमार सिनहा को बना गया है जो भुमिहार है बिहार का ये जातिय समी करण साफ दिखाता है कि बिहार में लोकसवा चुनाव 2024 का पूरा धन रखा है जबकि नितीश को पूरी उमीद है कि साल 2025 में जब बिहार में विधानसवा चुनाव होंगे तो उसे भी एंडिये में होने का पूरा फायदा मिलेगा इसलिए नितीश कुमार की जेडियों ने किसी तरह से अपना पिंड इंडी गठवंदन से छुडा लिया है ये सरफ नितीश कुमार थे जनता दलियू था जिसकी वज़े से इंडिया गठवंदन बना और कॉंग्रेस पार्टी को भारत की राजनिती में पुने इस्थापित करने का और सम्मान दिलाने का काम हमने किया हमें अफसोस है कि जो कांग्रेस पार्टी का जो कौकस था उसकी सेड़ेंदर कारी भूमिका से आज हम मुक्त हुएं हार जेडी से इस्थानी इस्थार पर कुछ बामलों को लेकर के दिक्कत रही लेकिन गठवंदन जो तूट रहा है वो कौंग्रेस पार्टी की हट धर्मिता की वज़े से तूट रहा है पिहार की नई सरकार में जो विधायकों को मंतरी बनाय गया है वहाँ भी जातिय समी करण का पूरा ध्यन रखा गया है मुख्य मंतरी से लेकर मंतरी तक कुल नौ विधायकों ने मंतरी पदगी शपत ली है जेडियू कोटे से मुख्य मंत्री न्दीश कुमार कुर्मी समुदाय से आते हैं बीजेपी के कोटे से डिप्टी सीयम समराट चौधरी कोईरी समुदाय से है बीजेपी के कोटे से डिप्टी सीयम विजे सिनहा भी भूमिहार समुदाय से है बीजेपी के कोटे से मंतरी प्रेम कुमार कहार समुदाय से हैं जेडियू कोटे से मंतरी विजय चौधरी भुमिहार समुदाय से हैं जेडियू कोटे से मंतरी विजेंदर यादव यादव समुदाय से हैं जेडियू कोटे से मंतरी श्रम्ल कुमार कुर्मी समुदाय से हैं हेम कोटे से मंतरी संतोष सुमन दलित समुदाय से हैं निर्दलिय कोटे से मंतरी सुमिच सिंग राजपुश समुदाय से हैं बीहार का विकास होगा इसलिए बीहार जो गर्थ की तरफ जा रहा था बिहार अब विकास की तरफ बढ़ेगा और हम लोग बीहार में 40-40 सीट इंडिये जीतेगी और फिर से 2024 में आने परधानมंत्री जीको को फिर से तिवारे परधान मंतरी बनाने के लिए बिहार की 40 की 40 सीट इंडिये जितकर उनके जोली में देगी देड़ वर्स से हम लगातार लगे हुए थे इंडिया एलाइंस में और पटना से ये बैठक शुरू कोई बुइंगलूर से लेके मुंबई तक हम लगातार बैठक में सक्रियर है अपनी भावना को हम व्यक्त करते रहे लेकिन अभी तो बहुत समय है हलबडी में सीट सेरिंग होता है तो सत्ता का सेरिंग बताते है किसको होता है बिहार में अकेले कुर्मी और कोईरी जाती की आठ फीजदी है इसलिए नितीश को बीजेपी ने दोबारा से अंडिये में शामिल करा है इधर बीजेपी ने करपूरी ठाकूर को भारत रतन देकर और दूसरे मुद्दो को लेकर अधी पिछलों के बीच अपना वोट बैंक मस्बूत किया है बीजेपी सी को आगे बढ़ाएगी बीजेपी और नितीश दोनों को लगता है कि अगर दोहजार चुबीस में एंडिये प्रचंड बहुमत से जीचता है तो फिर साल दोहजार पचीज के बिहार विधान सभा चुनाओ में जेडियो और बीजेपी दोनों को फायदा मिलेगा बीजेपी के वह ये साफ अंदाजा लग चुका था कि लोगसभा चुनाओ दोहजार चुबीस के दोरान इंडिकर बंदन के जरीए अगर नितीश उस पर हमला करते है तो उसे बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है झाल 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 झाल